नमस्कार दोस्तों मेरा दाम मैं विम्मल सिंग बालत जिस्ट लगी एड़ा में आपका स्वागत है आज तारीक है आपकी 19 जनवरी 2021 फरवरी को आपका 2 से 4 तारीक जो है उसके बीच आपके पेपर प्रस्तावित है परंतु यह जो पेपर आपके होंगे इसके संदर्ब में बहुत ही ज्यादा confusion बनी हुई है बहुत लोग का अलग अलग तरीके से कमेंट आ रहा है कि कौन लोग पेपर दे सकते हैं कौन चात्र एक में बैक है दो बैक है इस टाइप से अलग अलग कमेंट है तो आज के वीडियो में हम यही देखेंगे कि कौन कौन सा बैच सामिल हो उनके लिए था इसको दिखाने का में उद्देश किया इसमें बैच सभी बताएगा है कौन कौन से तो देखिए 2013-14-15-17 इतने बैच के जितने भी बैक चात्र है जिनका चतुरत समेश्टर में किसी विसे में बैक है या पहले कभी समेश्टर बैक रहा है तो उनको चतुरत समेश्टर के प्रेपर देने को मिलेंगे इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी 2018 बैच यहाँ पर सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रेट कर रहा है कि उनमें कौन कौन से देंगे देखिए सबसे पहले नमबर के वे चात्र जो की 2018 बैच के हैं और अभी उन्होंने थर्ड समेश्टर की परिक्षा जो है वो दी है उनका रिजल्ट आया है तो वो जितने भी चात्र पास कर चुके हैं थर्ड समेश्टर वो इस चतुरत समेश्टर की परिक्षा देंगे पहली बात आपको समझ में आ गए होगी, अभी ठर्ड समश्टर का result जो है वो आया था, pass percentage काफी कम गया था, तो जितने भी छातर pass हुए थे, वो सभी देंगे, दूसरे नमबर पर सुनिए, जदी किसी कारणवस आपकी ठर्ड समश्टर में एक या कह सकते हैं, दो subject में back आ ग परिक्षा में, पहले 33 समश्टर की बात कर लेते हैं, तो 33 समश्टर में किसी भी प्रिसिच्चू के जो अभी result निकला है, उसमें एक या maximum दो subject में back है, क्योंकि जब 3 या उससे अधिक subject में back होती है, तो उससे semester back कहते हैं, तो semester back की condition या नहीं लागो होगी, एक या दो subject में आप back है आपकी paper में, तो आप इस 4 समश्टर की जो परिक्षा है वो दे सकते हैं, और जब back paper आपका होगा, 33 समश्टर की परिक्षा कब होगी, जो आपका 2019 batch चल लहा है, 2019 batch के जब 3rd semester के paper होंगे, उनके साथ आप back के paper देंगे, जिन भी छात्रों की 33 समश्टर में back है, इतन सबढ़ते हैं, 4th semester, तो तीसरे point के तौर पर इसको समझेए, कि 2018 batch के ऐसे पिसिच्चू जिन्हों ने 4th semester की परिक्षा जो है वो दी थी, और 4th semester की परिक्षा में उनकी एक या कह सकते हैं, 2 विसियों में back लगी हुई है, तो ऐसे पिसिच्चू भी इस 4th semester की जो परिक्षा है, उसमें सामिल होंगे, इस चीज का जरूर ध्यान दीजिए, कि वो केवल और केवल जिस subject में back है, केवल उसी के paper देंगे, ऐसा नहीं आप सोचिएगा, कि उनको 3rd semester के भी सभी paper देने होंगे, और 4th semester तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जो 4th semester के जो छात्र थे, उनका 3th semester का जो मुल्यांकन है, वो 1st semester और 2nd semester के अंकों के ओसत के आधारपल already कर दिया गया है, तो अब यदि 4th semester में वो किसी भी करणबस उनकी back आई है, तो उससे उनका 3th semester का कोई लेना देना नहीं है, तो 4th semester में यदि आपकी 1 या 2 subject में back आई है, तो 4th semester में जो फरवरी महा म आपके paper होने वाले हैं, उसमें केवल उनी subject के paper आपको देने होंगे, जैसा rule regulation है, ऐसा ही आपको बता रहा हूँ, बाकी कुछ लोग ने comment किया था कि उनके विद्धायले में कुछ बताया जा रहा है, अगर बताया जा रहा है, तो जाके उसको पता कीजिए, form भरा जा रहा ह आपके विद्धायले में कि इन इन चात्रों का पाउं भरना है, तो वहाँ पर भी पता कर लिजिए, clear कर लिजिए, ये आपको समझ में आ गया होगा, 2018 batch के संदर में, मैंने दोनों ही semester का clear कर दिया, अब जो यहाँ पर 2019 batch है, देखिए वो तो 14 संदर के संदर में मैं आपको बता दूं कि 2019 batch का second semester का result आएगा, यदि आप एक या दो विस्यों में fail हुए, तो आपको दिती semester के सास्ता प्रतम semester के सभी paper देने होंगे, क्योंकि आपका जो 2019 batch है, उसका second semester है, वो first semester के आधार पर promote किया गया है, ना कि आपका वो number लेके आए, तो उनका क्या है, अगर first या semester में जिसमें back आये होगी, वो तो paper देने ही होंगे, साथ ही साथ प्रतम semester जो है, उसके सभी paper देने होंगे, ये केवल 2019 batch की condition में लागू होगा, 2018 batch में मैंने पहले ही clear कर दिया है, अब सारी चीजे clear हो गई होंगी, परिशान ना होईए, आपका फरवरी से paper है, जिनको जिनक कर देख सकते हैं, ना मिले comment कीजिए, फिर भी ना मिले facebook पर message कीजिए, साभी जगा आपको already link मिल जाएगी, टेलिग्राम पर भी आपको मैंने link पेजिदी, वहां से भी आप देख सकते हैं, तो यही था हमारे आज के इस update में, यदि अभी भी आपका कोई person रह गया हो, तो comment section में लिख के पूछ लीजेगा, और वीडियो पसंद आया हो, तो like cover कीजेगा, और share उन सभी छात्रों के साथ कर दीजेगा, जिनके मन में अभी भी doubt है कि कौन दे सकता है, और कौन नहीं, तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नया topic के साथ ततकिल नमशकार, थैंकियो वार वाचिंग